जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट टाइम पर आपका स्वागत है। देखिए, आज हम बात करने वाले हैं टॉपिक के अंतर्गत पे थंबनेल पर आपने देख लिया होगा कि यातायात के साधन उत्तराखंड के अंतर्गत पर एनएच हाईवे कौन-कौन से हैं। वैसे तो मेरे द्वारा एक शॉर्टली वीडियो आपको प्रोवाइड किया था, अगर नहीं किया होगा तो इस वीडियो के अंतर्गत में मैं बताऊंगा। पिछला जो इस 2021 के अंतर्गत पे 12 दिसंबर को जो ukpsc के अंतर्गत पर लोअर एग्जाम हुआ था, उसमें एग्जामिनर के द्वारा पूछा गया था कि उत्तराखंड का जो सबसे छोटा हाईवे कौन सा है, वो ऑप्शन उसके अंतर्गत पे दिया गया था। अगर आपने पेपर दिया था तो आप जान चुके होंगे, अगर आपने पेपर नहीं दिया था तो पुराना पेपर उठा के देख लीजिएगा, ठीक है, समझ जाएंगे उसके बाद में। इसके अंतर्गत पर अगर हाईवे संबंधी और जो भी है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रिलेट करूंगा मैं, जो भी एग्जामिनर पूछने की कोशिश करेगा। पूरा इस वीडियो के अंतर्गत पर शायद वीडियो लेंथी भी बन सकता है। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, यदि आपके द्वारा हमारे इस चैनल नेक्स्ट टाइम को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिएगा तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिए। जो भी कंटेंट, जो भी इन्फॉर्मेशन हमारे द्वारा आपके लिए प्रोवाइड किया जाएगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास टाइम पर उपलब्ध हो जाएगा। जैसे कि हमने कहा कि नेशनल हाईवे राष्ट्रीय राजमार्ग उत्तराखंड के अंतर्गत पे जो ukpsc या uksssc के अंतर्गत पे एग्जाम रिलेट कर, एग्जामिनर रिलेट करने की कोशिश करेगा, वो इस वीडियो के अंतर्गत पे कंप्लीटली रूप से मेरे द्वारा डिस्कस करने की कोशिश की जाएगी मैप के माध्यम से, और पेन कॉपी लेकर आराम से बैठकर और ध्यानपूर्वक सुनिएगा, ठीक है ना। वैसे मैंने ज़्यादा थ्योरेटिकल यहाँ पर कोई लिख के लेकर नहीं आया हूँ, नहीं तो और वीडियो लेंथी हो जाता और मेरे पास इतना टाइम भी नहीं था कि मैं इतना करके आपको समझा सकूं, ठीक है। और आसान शब्दों में समझ जाइएगा, अगर समझ में नहीं आता है कमेंट के माध्यम से बताइएगा, अगर कहीं पर कंफ्यूजन है तो उसको दूर करने की कोशिश की जाएगी और वीडियो को बार-बार देख लीजिएगा। सबसे पहले अगर बात करें तो उत्तराखंड के अंतर्गत पे राज्य में क्या है, राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई की बात करें तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। सबसे पहले थोड़ा सा बेसिक सा जानकारी और बता देता हूँ ताकि आप कंफ्यूजन मत होना, ठीक है। उत्तराखंड में न्यू बिगनर जोड़े, uksssc, ukpsc की तैयारी का कंटेंट हमारे द्वारा आपके लिए प्रोवाइड किया जाता है। उत्तराखंड की बात करें तो 9 नवंबर 2000 को उत्तरांचल का गठन किया गया। 1 जनवरी 2007 में उत्तरांचल में उत्तरांचल से इसका नाम उत्तराखंड कर दिया गया, ये चीज़ भी ध्यान रखना। बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में से ये प्यारे उत्तरांचल का क्षेत्रफल है तिरपन हज़ार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, जिसके मैप का आकार आयताकार है, एग्जामिनर पूछ लेता है। उत्तराखंड में दो मंडल है, कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल। कुमाऊं मंडल के अंतर्गत पे ये छह जिले कवर करते हैं और गढ़वाल मंडल के अंतर्गत पे ये सात जिले कवर करते हैं। और उत्तराखंड की दो कैपिटल है, एक तो है अगर शीतकालीन कैपिटल की बात करें तो गढ़वाल मंडल के अंतर्गत पे देहरादून हो गया, और इसी के अंतर्गत की बात करें तो दूसरी कैपिटल होगी चमोली डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत पे गैरसैंण यहाँ पर स्थित है, ठीक है। ग्रीष्मकालीन कैपिटल गैरसैंण है, ये चीज़ भी आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। और इसी के अंतर्गत की बात करें तो उत्तराखंड का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है गढ़वाल मंडल के अंतर्गत पे चमोली डिस्ट्रिक्ट, जो ये पूरा गढ़वाल मंडल है ना 60% कवर करता है और एक कुमाऊं मंडल 40% कवर करता है। और सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है चंपावत डिस्ट्रिक्ट हो गया। पहले उत्तराखंड में कम डिस्ट्रिक्ट ऐसे क्या किया गया, टिहरी और पौड़ी से रुद्रप्रयाग को बनाया गया और अल्मोड़ा से बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट को बनाया गया, नैनीताल से यहाँ पर उधम सिंह नगर है इसको बनाया गया। थोड़ा सा मैप कट गया, इसको आप कॉम्प्रोमाइज़ कर लीजिएगा, ठीक है। और इसी के अंतर्गत पे पिथौरागढ़ से क्या बनाया था, चंपावत को बनाया गया था।
यदि आपने और वीडियो नहीं देखे उन वीडियो को देख लीजिएगा। उन वीडियो के अंतर्गत में डीपली और छोटे छोटे वीडियो तोड़कर हमारे द्वारा आपके लिए प्रोवाइड किया है ताकि आप आसान शब्दों पर समझ सकें और कंफ्यूजन न हो सके। दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर प्लस तिरपन हज़ार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर था, क्योंकि उत्तराखंड को उत्तर प्रदेश से अलग किया था। उत्तर प्रदेश का टोटल क्षेत्रफल है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। विधानसभा यहाँ पर सत्तर है और एटसेट्रा जो भी इस प्रकार के रिलेटेड के क्वेश्चन है, एक सौ दस तहसील है, कौन कौन से तहसील है और कितने ब्लॉक है, पूरा सा एक अलग से वीडियो मैंने बताया है, ठीक है। थोड़ा सा बेसिक सा इसलिए रिलेट कर देता हूँ ताकि आपको वीडियो लेंदी ना हो और आपको कैसे पढ़ना है ये चीज़ें समझ में आ गई। और एक चीज़ ध्यान रखना, पूछ लेता है एग्जामिनर बहुत बार में कि पिथौरागढ़ उत्तराखंड का ऐसा कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसकी सीमा दूसरे देश से सर्वाधिक, ऐसा कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसकी सीमा सर्वाधिक देशों से लगती है, तो दो देशों से लगता है, तिब्बत और इसके अंतर्गत में चाइना की बात करें और इसके अंतर्गत की बात करें तो नेपाल के अंतर्गत पे पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट, ये 1960 ईस्वी में पिथौरागढ़ बना था, ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। सबका क्षेत्रफल कितना है ये चीज़ भी मैंने वीडियो के अंतर्गत पे बताया है, पूरा मैप से मैं बता रहा हूँ आपको, आप ये चीज़ें भी समझ गए होंगे। अब चलिए बात करते हैं, थोड़ा सा मैं मैप क्लियर कर देता हूँ ताकि आप आसान शब्दों में समझ जाएँ। जैसे कि मेरे द्वारा पहले भी कहा गया कि राज्य के अंतर्गत पे राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई कितनी है, 1300। एग्जामिनर पूछ सकता है, ये क्वेश्चन बनेगा कि राष्ट्रीय राजमार्गों की संग, राजमार्गों की लंबाई उत्तराखंड के अंतर्गत पे कितनी है, एक हज़ार तीन सौ पिचहत्तर दशमलव यहाँ पर लिख देता हूँ सात, मतलब तेरह सौ पिचहत्तर दशमलव सात छः है, उतना तो इंपॉर्टेंट है नहीं, इतना किलोमीटर हो गया। और इसी के अंतर्गत पर राज्य राजमार्गों की अगर लंबाई की बात करें तो वो कितना है, यहाँ पर लिख देता हूँ three seven double eight point two, तीन हज़ार सात सौ अट्ठासी दशमलव दो किलोमीटर के अंतर्गत पे। वर्तमान में अगर राष्ट्रीय राजमार्ग एन एस की बात करें तो कितनी है अभी यहाँ पर चौदह है, ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा, फोर्टीन है। कब कब बना मैं ये चीज़ भी बना बता देता हूँ। ये चीज़ों के अंतर्गत पे पहले एक मैं क्लियर लेके आ जाता हूँ, फिर वापस मैप पर लेकर आकर बताऊँगा आपको, ठीक है ना। थोड़ा सा मैप पर अटपटा लग जा रहा है, थोड़ा सा बोले तो आपको कन्फ्यूजन भी हो रहा होगा क्योंकि यहाँ पर लिखने के लिए क्लियरिटी आ जाएगी, ठीक है ना। पहले तो उत्तराखंड में नौ एनएच थे, एनएच का मतलब होता है National Highway. अब उत्तराखंड के अंतर्गत में कितने हो गए, चौदह टोटल हो गए। अब कितना है, जैसे कि मैंने पहले कहा कि इनका अगर किलोमीटर की बात करें तो तेरह सौ पिछहत्तर दशमलव सात, ठीक है, कितना है, तेरह सौ पिछहत्तर दशमलव सात है, इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा। और इसी के अंतर्गत पर जो अब देखिए नॉन एनएच हाईवे थे वो पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत में कौन से पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत पे बने, नौवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस सौ सत्तानवे, नाइनटीन नाइन्टी सेवन से लेकर दो हज़ार दो के बीच में। बहुत सारे क्वेश्चन रिलेट हो जाती है, प्रत्येक टॉपिक पे एक ही क्वेश्चन बनते रहेगा, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। नौवीं पंचवर्षीय योजना थी, एग्जामिनर पूछेगा इस तब तक कौन से पंच तब कौन से कौन से ईयर पे था ये भी पूछ सकता है, तो उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर दो हज़ार दो के बीच में। इसके अंतर्गत पे नौवीं पंचवर्षीय योजना तक नॉन एन एच थे उत्तराखंड के अंतर्गत पे। वो एन एच हाईवे कौन कौन से थे मैं यहाँ पर लिख कर भी बता देता हूँ, आप उस चीज़ को भी समझिएगा। सबसे पहले की बात करें तो एक था एन एच फिफ्टी एट और था सेवेंटी टू और हो गया सेवेंटी टू क करके, ठीक है।
और उसके बाद था 73 और 74, एट्टी सेवन, और उसके बाद की बात करें तो 108 हो गया, 108 हो गया और 109 हो गया, 109 हो गया, ठीक है ना। और उसके बाद में देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक नौवां छूट गया शायद इसी के अंतर्गत आप कंफ्यूजन मत होना। 58 हो गया, 72 हो गया, 72 का हो गया, 73 हो गया, 74 हो गया, 87 हो गया, एक यहाँ पर छूट गया, ठीक है। मैं लाइन वार लेके आ रहा था यहाँ पे 84 हो गया और 108 हो गया और 109 हो गए। कितने हो गए टोटल की बात करें तो नौ जो ये बने नौवीं पंचवर्षीय योजना तक। ये देखना दो चीज़ें रिलेट हो गई, नौवीं पंचवर्षीय इसी के अंतर्गत की बात करें तो नौवीं पंचवर्षीय योजना तक नौ राष्ट्रीय राजमार्ग थे, सेम सेम आ रहा नाइन नाइन, ये चीज़ है उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2002 में। और उसके बाद में कितने बने, पाँच एन एच और जुड़ गए, National Highway जुड़े, जो कब जुड़ा 2004 पर। मैं क्लियर कर देता हूँ यहाँ पर कब जुड़े 2004 पर, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर 2004 पर कब बने 2004 पर, ठीक है, समझ गए होंगे आप इसी के अंतर्गत पे कब बने थे 2004 पर। अभी एक मिनट थोड़ा सा रुक जाइएगा, बस अब सही हो गया, क्लियर हो गया। इसके अंतर्गत मैं बता देते हैं, ठीक है ना। अगर जो नए बने थे वो कौन कौन से बने, एक तो बना 87, ठीक है, एक 87 पुराना है और एक 87 नया है, ठीक है ना। क्या क्या है रिलेट है अभी मैं बताने वाला हूँ, किस किस एरिया को कवर करता है। एक है 119, याद करने का मैं फॉर्मूला भी बताऊँगा आपको, ठीक है। एक बना 121 और एक बना 123 और एक बना 125। आपको याद करनी है जो ये एन एस हाईवे ये वाला बना, तो एक तो 87 दो है, ठीक है, याद रखना एक नया बना था, कौन कौन से एरिया को कवर कर रहा है वो चीज़ बताऊंगा। एक 119, 121, 123 और 125 हो गया। प्रत्येक के बीच में एक एक का गैप है, 119 के बाद 120 यहाँ गायब हो गया, 121 के बाद 122 यहाँ पर गायब हो गया और 123 के बाद 124 यहाँ गायब हो गया। तो ये चीज़ का भी आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है, मैंने ये चीज़ भी बता दिया, आप कन्फ्यूजन मत होना, ठीक है ना, याद कर लेंगे शॉर्टली रूप से। अब देखिए जो एनएच हाईवे होता है तो उसकी जिम्मेदारी किसके पास होती है, ये चीज़ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। लोक निर्माण विभाग पीडब्ल्यूडी जिसको कहा जाता है, उसके पास उसकी जिम्मेदारी होती है। प्लस किसके बाद होता है बीआरओ। बीआरओ का फुल फॉर्म क्या होता है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। आपने बहुत जगह नाम सुना होगा, आप पहाड़ी जहाँ पर डिस्ट्रिक्टों के अंतर्गत पर रह रहे तो आपने ये चीज़ें बहुत सारे देखी होंगी कि उनको उनके द्वारा रोड बनाते हुए, ठीक है ना। और क्या कहा जाता है उनको शॉर्ट में बीआरओ कहा जाता है या ग्रीफ कहा जाता है, इसके अंतर्गत पे इनके द्वारा काम किया जाता है। अब समझ गए होंगे। अब मैं थोड़ा सा और चीज़ें रिलेट करूँगा। वैसे अगर उत्तराखंड के अंतर्गत पर लोक निर्माण विभाग के बात करें तो यहाँ पर इनके पास लगभग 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 इक्कीस हज़ार एक सौ छः किलोमीटर है, ठीक है। लिख दूँ मैं यहाँ पे <clears throat> ताकि आप कंफ्यूजन मत होना, इक्कीस वन जीरो सिक्स पॉइंट वैसे तो एट सेवन है, इतना आप समझ लीजिएगा, ठीक है। और इसी प्रकार राज्य में मार्गों की अगर कुल लंबाई की बात करें तो राज्य में टोटल मार्गों की लंबाई कितने, छोटे बड़े जितने भी हैं तो लगभग लगभग तीस हज़ार सात सौ तिरपन दशमलव एट टू किलोमीटर इस प्रकार राज्य के अंतर्गत में मार्गों की लंबाई इतनी है, ठीक है। अब बहुत सारे विभाग होते हैं ना, विभागों को बांटा होता है, अभी मैं आगे भी बताऊंगा।
जैसे उत्तराखंड, अपने उत्तराखंड के अंतर्गत पर ही ले लेते हैं शॉर्ट रूप से समझने के लिए ताकि आप कंफ्यूजन ना हो। तो इसके अंतर्गत में जैसे राष्ट्रीय राजमार्ग हो गया, प्रादेशिक मार्ग हो गया, जो लोक निर्माण विभाग के अंतर्गत आता है। सबसे पहले की बात करें तो ये चीज़ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहले हो गया लोक निर्माण विभाग। लोक निर्माण विभाग के अंतर्गत पर तो एक क्या हो गया, एन एच हाईवे आता है, प्रादेशिक राजमार्ग आता है और डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत की सड़क आती है तीसरे नंबर की, और इसी के अंतर्गत पर अन्य जिलों की सड़कें आती है और ग्रामीण के अंतर्गत की सड़कें आती है और हल्का वाहन मार्ग जहाँ पर चलने की सड़क आती है वो चीज़ें आती है। अगर ये चीज़ें रिलेट करें तो लोक निर्माण विभाग के पास में लगभग लगभग कितनी है, सत्ताईस हज़ार छः सौ तिरानवे दशमलव एट इतना किलोमीटर इनके पास है। और दूसरे नंबर की बात करें तो दूसरा नंबर है, मैं क्लियर करके बता देता हूँ, दूसरे नंबर का है स्थानीय निकाय। स्थानीय निकाय की बात करें तो स्थानीय निकाय के पास में लगभग लगभग एक फर्स्ट बात करें तो मोटर मार्ग जिला पंचायत के अंतर्गत हो गया, और मोटर मार्ग दूसरे नंबर की बात करें तो जो मोटर मार्ग हो गया तो वो क्या हो गया, नगर पालिका, नगर पंचायत और तथा नगर निगम। अब मैंने बताया था नगर पंचायत किसे कहते हैं, नगर पालिका किसे कहते हैं, नगर निगम किसे कहते हैं। जैसे कि नगर निगम होती है कि जिसकी जनसंख्या जिस मतलब डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत पे जहाँ पर ब्लॉक है जहाँ की जनसंख्या क्या होती है एक लाख से अधिक होता है तो वहाँ पर नगर निगम बन जाता है। उसी प्रकार नगर पालिका और नगर पंचायत का अगर आप जानते हैं तो कमेंट के माध्यम से बताइएगा, नहीं जानते तो आप रिवीजन कीजिएगा। अगर मोटर मार्ग जिला पंचायत स्थानीय निकायों के अंतर्गत पर जो मोटर मार्ग है जिला पंचायत के अंतर्गत पे अगर उसकी बात करें तो लगभग लगभग कितनी है, आठ सौ बासठ किलोमीटर है। और उसी के अंतर्गत पर जो मोटर मार्ग है नगर पालिका, नगर निगम और नगर पंचायत के पास है तो लगभग लगभग कितना है, दो हज़ार चालीस किलोमीटर है लगभग, ठीक है, पॉइंट पॉइंट समथिंग है, टू थ्री हो गया, पूछ सकता है एग्जामिनर ये डाटा। लगभग लगभग अगर अब बात करें तो स्थानीय निकाय के पास में दोनों के पास कितनी होगी, दो उनतीस सौ दो किलोमीटर है, ठीक है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे कितना हो गया, उनतीस सौ दो किलोमीटर। और उसी के अंतर्गत अब देखिए थर्ड एटसेट्रा के अंतर्गत पे जैसे और चीज़ें आ जाती है तो ये कन्फ्यूजन होते हैं बहुत सारे स्टूडेंट। अन्य विभागों के अंतर्गत की बात करें तो जैसे सिंचाई विभाग के अंतर्गत पर भी होता है रोड बनाने का, तो लगभग लगभग इनके पास सात सौ इकचालीस किलोमीटर। और दूसरा है गन्ना विभाग के अंतर्गत पर जो है तो इनके द्वारा कितना है, एट डबल नाइन, ठीक है। उसके बाद में फॉरेस्ट विभाग के अंतर्गत की बात करें तो फॉरेस्ट विभाग के अंतर्गत पर तीन हज़ार तीन सौ तेरह किलोमीटर, ठीक है। और उसी के अंतर्गत की बात करें तो बी आर टी एफ होता है, बी आर टी एफ के पास कितनी है, एक हज़ार दो सौ इक्यासी दशमलव तीन किलोमीटर। जैसे अन्य हो गया, जैसे मंडियाँ होगी, P M G S Y करके है, ठीक है, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना करके, ठीक है, उसको शॉर्ट में क्या कहा जाता है, P M G S Y कहा जाता है। इनके पास भी सड़क बनाने का होता है उन्नीस सौ छः किलोमीटर। लगभग लगभग इनके द्वारा जो अन्य विभागों के अंतर्गत पर उत्तराखंड के अंतर्गत पर सड़क टोटल बनाई गई है तो इसके अंतर्गत की बात करें तो आठ हज़ार एक सौ इकचालीस लगभग दो किलोमीटर, पॉइंट टू किलोमीटर के आसपास, ठीक है। टोटल अगर योग की बात करें तो लोक निर्माण विभाग के अंतर्गत पे, स्थानीय निकाय के अंतर्गत पे तथा अन्य विभागों के अंतर्गत पे पहला, दूसरा, तीसरा मैंने बता दिया था। टोटल की बात करें तो लगभग लगभग इनके पास कितनी है, अड़तीस हज़ार, ये चीज़ ध्यान रखना, अड़तीस हज़ार सात सौ सैंतीस दशमलव सात आठ वो किलोमीटर स्क्वायर इतनी सड़क इनके द्वारा बनाई गई है, ठीक है। अब देखिए, जैसे कि हम पहले बात कर रहे थे कि यहाँ पर जो बेसिक सा मैंने बता दिया कि परिवहनों के अंतर्गत पे किस कितने भागों में बांटा गया है, कितने एनएच हाईवे है और राज्य के अंतर्गत पे एनएच हाईवे की नहर और राज्य मार्गों की लंबाई कितनी है, ये चीज़ बता दिया। और टोटल जो सड़कें बनी है उत्तराखंड के अंतर्गत पे वो चीज़ भी मैंने यहाँ पर बता दी है, ठीक है। समझ गए होंगे, एक स्टेट मार्ग होता है, एक एनएच होता है, ये चीज़ भी आप ध्यान में रखिएगा। और कब बना और कितने बने, कौन से पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत में बना, सबसे छोटा National Highway, ये चीज़ याद रखना, पिछले बार एग्जामिनर ने भी पूछा, ठीक है। 72 कब कहा गया, ठीक है। अब चलिए एक एक करके मैं सब National Highway को मैप के माध्यम से आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिएगा, ये देखिए प्यारे भारत के अंतर्गत पे हमारा प्यारा उत्तराखंड, ठीक है, जिसे देवभूमि उत्तराखंड भी कहा जाता है। सबसे पहले बात करते हैं एनएच हाईवे 58। देखिए ये आता है गाजियाबाद, मेरठ या हरिद्वार से होते हुए ऋषिकेश, हरिद्वार, ऋषिकेश से होते हुए बद्रीनाथ, माणा। यहाँ माणा कहाँ पर स्थित है, चमोली के अंतर्गत पे है। ये एनएच हाईवे कौन सा हो गया, 58। 58 हाईवे के अंतर्गत की बात करें तो कहाँ से शुरू होता है, ध्यानपूर्वक सुनेगा, गाजियाबाद से ले गाजियाबाद, फिर मेरठ, फिर हरिद्वार, फिर उसके बाद में हरिद्वार से ऋषिकेश से होते हुए कहाँ को चले जाती है, ये सीधे बद्रीनाथ और माणा को चले जाती है। दूसरे एनएच हाईवे की बात करें तो 72 है एनएच हाईवे, ठीक है, कौन सा हो गया, 72 हो गया, जो कहाँ से होती है, अंबाला नाहन, ठीक है, नाहन है हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत पे, और अंबाला, फिर उसके बाद में नाहन, फिर देहरादून, फिर क्या हो गया ऋषिकेश, यहाँ से होते हुए ऐसे करके दूसरी आती है 72। अब 73 की बात करें तो 73 जो हाईवे है वो आता है रुड़की, सहारनपुर और यमुनानगर, और कहाँ पर आती है पंचकुला, ठीक है, इसके अंतर्गत यहाँ पर से रिलेट हो जाता है। बस इतना पीएचडी करने की कोई आवश्यकता नहीं है। मेन टारगेट ये है कि स्टूडेंट ज़्यादा कंफ्यूजन इसलिए होते हैं कि वो ज़्यादा डीपली देखने लग जाते हैं। इतना एग्जामिनर पूछता है नहीं, क्योंकि 40-50 क्वेश्चन उत्तराखंड जीएस होता है तो उसको भी इतना टाइम नहीं है कि उतना डीपली घुस जाए, ठीक है। जितना बताते इतना पढ़ लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। सेवेंटी थ्री एन हाईवे की बात करें तो रुड़की, सहारनपुर, यमुनानगर और पंचकुला हो गया। 74 हाईवे की बात करें तो एन एच हाईवे है 74, तो ये है हरिद्वार जो नजीबाबाद हो गया, ये देखिए हरिद्वार, नजीबाबाद और काशीपुर, और उसी के अंतर्गत पे किच्छा और बरेली के अंतर्गत पे आता है उत्तर प्रदेश के अंतर्गत पे, ठीक है ना। और दूसरा नेक्स्ट, नेक्स्ट एन एच हाईवे है 87 हो गया, रामपुर, रुद्रपुर, हल्द्वानी और नैनीताल, ठीक है। रुद्रपुर ये देखिए नैनीताल यहाँ पर स्थित हो गया, नैनीताल, और इसी के अंदर नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत पर ये हल्द्वानी है, और उसी और रुद्रपुर हो गया यहाँ पर, रुद्रपुर की बात करें तो ये उधम सिंह नगर इस डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत पर, ठीक है, रामपुर ऐसे करके आता है।
रामपुर हो गया यूपी के अंतर्गत पे रामपुर हो गया, फिर रुद्रपुर हो गया, फिर हल्द्वानी हो गया, फिर यहाँ पर नैनीताल इसके अंतर्गत आता है। एन एच कौन सी है? 87 एक एन एच एटी सेवन दूसरी है, वो चीज़ भी मैं बता देता हूँ इसी के अंतर्गत पर रिलेट करके, ठीक है। बाद में आप कन्फ्यूजन मत होना। 87 जो दूसरी हाईवे, एक एन एच तो है इसी के अंतर्गत पर रामपुर, रुद्रपुर, हल्द्वानी और नैनीताल। दूसरा एन एच हाईवे है इसी के अंतर्गत पर नैनीताल के अंतर्गत पर ज्योलीकोट है, ठीक है। जैसे आप नैनीताल हल्द्वानी नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत पे लास्ट रेलवे स्टेशन है काठगोदाम, उससे ऊपर कुछ किलोमीटर पर जाएंगे तो वहाँ पर ज्योलीकोट है। तो जो इसी के अंतर्गत अंतर्गत पे ज्योलीकोट है, फिर भवाली हो गया और इसी के अंतर्गत पे नैनीताल के अंतर्गत पहले भवाली है, फिर गर्म पानी हो गया, फिर उसी के अंतर्गत पे यहाँ पे बीच में पड़ता है यहाँ पर अल्मोड़ा हो गया, और उसी के बीच के अंतर्गत की यहाँ पर बात करें तो क्या हो गया, जो इसके अंतर्गत की बात करें तो रानीखेत हो गया, ठीक है। रानीखेत कहाँ पर स्थित है? ये भी अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत पर है और इसी के अंतर्गत पर द्वाराहाट पड़ता है और इसके अंतर्गत पर चौखुटिया, फिर गैरसैंण हो गया, फिर आदि बद्री हो गया, फिर कर्णप्रयाग ऊपर को यहाँ को चले जाता है, ठीक है। एन एच कौन सी होगी? 87, जो 87 87 दो, एक शॉर्ट है एक लॉन्ग है, ठीक है, समझ गए होंगे, इसी से रिलेट होता है, इसी रूट से होते हुए। और इसी के अंतर्गत की बात करें तो नैनीताल से आगे रिलेट कर सकते हैं, ठीक है, इतना तो चले जाता है ये नैनीताल से आगे, जो यहाँ पर थोड़े से कट लग जाती है, इसलिए कन्फ्यूजन मत होना। अब एन एच एटी फोर की बात करें तो जो एटी फोर है वो है ऋषिकेश के अंतर्गत पर, ठीक है, यहाँ पर है ऋषिकेश, हरिद्वार के अंतर्गत पर ऋषिकेश, फिर इसके अंतर्गत पर टिहरी हो गया और टिहरी के अंतर्गत पर धरासू फूलचट्टी हो गया और यमुनोत्री को होते हुए यहाँ से चले जाती है। सेवेंटी टू क की बात करें तो जो है छुटमलपुर से लेकर देहरादून है, सबसे छोटा हाईवे सेवेंटी टू क, कहाँ पर ये देहरादून यहाँ पर अंतर्गत पे छुटमलपुर जगह है, छुटमलपुर से लेकर देहरादून तक। और उसके बाद में नेक्स्ट हाईवे है 108 की बात करें तो एन एच हाईवे नहीं है, धरासू उत्तरकाशी और गंगोत्री इसके अंतर्गत पे यहाँ पे स्थित है, गंगोत्री उत्तरकाशी के अंतर्गत पे है, धरासू हो गया, धरासू उत्तरकाशी और गंगोत्री। नेक्स्ट हाईवे है 109 हो गया रुद्रपुर से लेकर गौरीकुंड, 109 क्या हो गया रुद्रपुर जो उधम सिंह नगर के अंतर्गत पे, इससे लेकर क्या हो गया गौरीकुंड की ओर यहाँ पर हो गया, वो नेशनल हाईवे कौन सी है 109 हो गया, ठीक है। ये तो जो बने थे ये नौ पंचवर्षीय, सॉरी जो नौ राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एस हाईवे है, नौवीं पंचवर्षीय योजना में बना था उन्नीस सौ सतानवे से लेकर 2002, एक चौ जो 2004 में बना था, लगभग लगभग पाँच पंचवर्षीय पाँच एन एच हाईवे बने थे इसके अंतर्गत पे। एक एट्टी सेवन के बारे में मैंने पहले बता दिया जो यहाँ पर नैनीताल के अंतर्गत पर इस तरह, ठीक है। पूछ सकता है कौन कौन सा एन एच हाईवे किस टाइम पे बना, तो बार बार मैं रिपीट इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप समझ जाएँ। और नेक्स्ट की बात करें तो 123 जो एन एस हाईवे है 123 की बात करें तो यह है विकास नगर, कालसी और यमुना पुल और बेनीबाग और डाम डामटा हो, हो गया, नौगांव हो गया, कालसी हो गया और बड़कोट के अंतर्गत पे स्थित है, ठीक है। और उसके बाद में नेक्स्ट एन एच हाईवे 119 की बात करें तो वह है मेरठ, मवाना, ठीक है। नाम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटिव है, इसमें कंफ्यूजन मत होना। वैसे तो इतना नाम पूछता है नहीं, बस पूछ लेगा फर्स्ट और लास्ट, तो समझना फर्स्ट मेरठ से शुरू हो रहा है, मेरठ से लेकर श्रीनगर को जा रही है, ठीक है। पौड़ी गढ़वाल यहाँ पर स्थित है। यहाँ पर अगर इसी के अंतर्गत की बात करें तो मेरठ से लेकर सबसे पहले मेरठ, फिर मवाना, फिर बिजनौर, फिर कीरतपुर, ठीक है। फिर उसके बाद में नजीदा नजीबाबाद, फिर कोटद्वार आता है। कोटद्वार इसी के अंतर्गत पे है, पौड़ी गढ़वाल के अंतर्गत पे। और इसी के अंतर्गत की बात करें तो क्या है उसके बाद में कोटद्वार के बाद में जिसको कर्णव नगरी भी कहा जाता है, ये चीज़ भी ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद में दुगड्डा हो गया और गुमखाल हो गया और सतपुली हो गया और पौड़ी गढ़वाल हो गया। पौड़ी गढ़वाल इसके अंतर्गत पे यहाँ पर कवर करेगा और श्रीनगर इसी के अंतर्गत पे यहाँ पर हो गया, ठीक है। 109 हाईवे है। और उसी के अंतर्गत की बात करें तो 121 हो गया जो एन एस हाईवे है 121। अगर इसकी बात करें तो ये हो गया काशीपुर से शुरू होता है, काशीपुर रामनगर यहाँ पर, ठीक है। यहाँ से काशीपुर रामनगर हो गया और धूमाकोट हो गया, बजेरो हो गया, थैलीसैंण हो गया और तिरपाली सैंड हो गया और मुसा मुसा गली, ठीक है। और उसके बाद में आगे जाता है पाबो और बुआ खाल हो गया और उसके बाद में यहाँ पौड़ी गढ़वाल के अंतर्गत पे चले जाता है 121 नंबर का एन एच हाईवे। 87 के बारे में तो जैसे मैंने पहले वापस भी बता दिया था, जो एक तो था केवल शॉर्टली रूप से रामपुर रुद्रपुर हल्द्वानी नैनीताल, एक था उसी के अंतर्गत, तो उसी का लिंक है, ठीक है। थोड़ा सा कट लग जाता है एक ज्योलीकोट भवाली गर्म पानी होती है, जैसे अब एक है ना ये नैनीताल को जा रही है तो एक ऐसे करके कट लग जाता है, ये अल्मोड़ा यहाँ पर इससे अंदर एक ऐसे आ रही होती है तो ये यहाँ पर लग जाता है तो वो कवर कर जाता है, ठीक है। वो एटी सेवन दूसरी। और 125 नंबर का एन एच हाईवे की बात करें तो वो है सितारगंज खटीमा, ठीक है। यहाँ पर है उधम सिंह नगर के अंतर्गत है सितारगंज खटीमा, वनबसा, टनकपुर और चलथी। और उसके बाद में ये यहाँ पर इसके अंतर्गत में यहाँ चंपावत को चले जाता है और लोहाघाट और पिथौरागढ़, चंपावत के अंतर्गत पर लोहाघाट है, फिर ये पिथौरागढ़ को चले जाती है। ये एन एच हाईवे कौन सी है, 125 है, ठीक है। समझ गए होंगे जो 14 एन एच हाईवे थे इनका जो इंपॉर्टेंटली रूप से क्वेश्चन था इतना ही रिलेट करेगा एग्जामिनर, कौन कौन सा है, कहाँ से कहाँ तक है। पहला और लास्ट पूछ सकता है कि 58 एन एच हाईवे गाजियाबाद से लेकर माना के बीच तक की है, या इस रूप से आप नोट्स बना लेना, तब आपको कोई कन्फ्यूजन इसके अंतर्गत पर नहीं होगा। अगर इसी के अंतर्गत पर टोटल मैंने बता दिया कुल सड़क लंबाई जो कितनी है उत्तराखंड के अंतर्गत पे अड़तीस हज़ार सात सौ सैंतीस किलोमीटर, ठीक है। अब इसी के अंतर्गत की बात करें तो रेल मार्ग की लंबाई भी है। रेल मार्ग की लंबाई अब एग्जामिनर ऐसे पूछेगा कि कितने डिस्ट्रिक्टों से रेल मार्ग लगता है, ठीक है, उत्तराखंड के अंतर्गत पे। तो यहाँ पर तो है नहीं, एक लगता है यहाँ पर की बात करें तो हरिद्वार से, एक देहरादून से, एक पौड़ी गढ़वाल से, एक उधम सिंह नगर, एक नैनीताल और एक चंपावत। तो कितने डिस्ट्रिक्ट होगी रेल मार्ग की लंबाई? छः डिस्ट्रिक्टों में उत्तराखंड रेल मार्ग है और इतनों पर ही पिथौरा और जगह पर नहीं है, बागेश्वर भी नहीं है, अल्मोड़ा में भी नहीं है, चमोली में भी नहीं है, रुद्रप्रयाग में नहीं है, टेहरी गढ़वाल में नहीं है और उत्तरकाशी में भी नहीं है। और किस किस के अंतर्गत पे? देहरादून हो गया, तीन कुमाऊं के डिस्ट्रिक्ट है, तीन गढ़वाल के डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर से लगता है। अगर टोटल उत्तराखंड में रेलवे की लंबाई की बात करें तो तीन सौ चौवालीस किलोमीटर है, ठीक है, तीन सौ चौवालीस दशमलव नौ किलोमीटर है इसके आसपास में। और इसी के अंतर्गत की बात करें तो इसी में सबसे बड़ी लाइन और छोटी लाइन पूछ सकता है एग्जामिनर, मैं देखता हूँ तो बड़ी लाइन की बात करें तो दो सौ दशमलव सात किलोमीटर है। और इसमें छोटी लाइन की बात करें तो कितना है, इकसठ दशमलव वन फाइव किलोमीटर हो गया, ठीक है, जो छः जिलों से लगती है। और इसके अंतर्गत पे टोटल रेलवे स्टेशनों की बात करें तो इकचालीस रेलवे स्टेशन है छः डिस्ट्रिक्टों के अंतर्गत पे, ठीक है। और उपरोक्त छः अगर डिस्ट्रिक्टों के अंदर, सॉरी छः जिलों के अंतर्गत की बात करें तो सर्वाधिक रेलवे ट्रैक वाला ज़िला कौन सा है, हरिद्वार में सर्वाधिक ट्रैक है। और सबसे कम ट्रैक किसके अंतर्गत पर है, पौड़ी गढ़वाल के अंतर्गत पर स्थित है। ये इस प्रकार के एग्जामिनर बहुत सारे क्वेश्चन रिलेट करता है ना, और चीज़ तो ऐसा नहीं पूछेगा कि राज्य के अंतर्गत पर अगर इसकी बात करें तो हाईवे की बात करें तो हाईवे कौन कौन सा कहेगा, तो वो चीज़ें मैंने बता दी। और इसके अंतर्गत पे कितनी सड़क है, कितने किलोमीटर के अंतर्गत पे वो चीज़ पूछेगा। अब रेलवे के मार्ग की लंबाई पूछेगा, कितना किलोमीटर है, कितने डिस्ट्रिक्टों से लगती है, और सर्वाधिक रेलवे ट्रैक किस डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत पर, सर्वाधिक कम किस ट्रैक के अंतर्गत पर है, वो चीज़ भी मैंने यहाँ पर आपको बता दी। अब हवाई हवाई यातायात का भी थोड़ा सा मैं रिलेट कर ही देता हूँ, टॉपिक आई गया है। तो जो जॉली ग्रांट एयरपोर्ट है या हवाई अड्डा है तो उसको क्या कहाँ पर स्थित है, देहरादून में। मैं क्लियर कर देता हूँ वापस आपके लिए, आप समझ जाएंगे। तो ज्योलीकोट जो हवाई अड्डा है वो कहाँ पर स्थित है, देहरादून के अंतर्गत पर स्थित है। और दूसरा जो नैनी सैन है वो पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत पर स्थित है। और चिन्याली सैन है और उत्तरकाशी के अंतर्गत पर स्थित है, ठीक है। गोचर हो गया चमोली के अंतर्गत पर, गोपेश्वर चमोली का हेडक्वार्टर गोपेश्वर के अंतर्गत पर है और गोचर यहाँ पर चमोली के अंतर्गत पर, ठीक है। एक हो गया उधम सिंह नगर के अंतर्गत पर, कौन सा हो गया, पंत नगर हवाई अड्डे, ठीक है। इस प्रकार के अगर हवाई अड्डे के बारे में पूछ लेता है कि चिन्याली सैन कहाँ पर स्थित है, या जो भी है गैरसैंण सॉरी नैनीसैंण कहाँ पर स्थित है, जोली ग्रांट कहाँ पर स्थित है, गोचर कहाँ पर स्थित है, पंतनगर कहाँ पर स्थित है, डिस्ट्रिक्ट वाइज आप आराम शब्दों से समझ सकते हैं, ठीक है। समझ गए होंगे। चलो एक बार रिपीट कर देता हूँ मैं, थोड़ा सा बेसिक सा आप कंफ्यूजन हो गए होंगे, बहुत सारा आपके ब्रेन पर आ गया होगा। ये प्यारे भारत के अंतर्गत पे प्यारा उत्तराखंड है। अगर एनएच हाईवे की बात करें तो उत्तराखंड के अंतर्गत पर टोटल एनएच हाईवे कितना है, तेरह सौ पिचहत्तर किलोमीटर है, केवल तेरह सौ पिचहत्तर, ठीक है, तेरह सौ पचहत्तर किलोमीटर एनएच हाईवे है। और राज्य मार्ग की लंबाई की बात करें तो वो कितना है, तीन हज़ार सात सौ अट्ठासी दशमलव टू जीरो किलोमीटर है, चौदह हाईवे है यहाँ पर। और जो नौवें पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर दो हज़ार दो के बीच चले थे, तब तक नौ एनएच हाईवे थे। और उसके बाद में दो हज़ार चार में क्या हुआ, पाँच नए एनएच हाईवे बन गए थे। कौन कौन से बने थे वो मैंने बता दिए है, एक सौ उन्नीस, एक सौ इक्कीस, एक सौ तेईस और एक सौ पच्चीस और एट्टी सेवन क्या था बाद में बना था, और एक एट्टी सेवन पहले बन चुका था, ठीक है, कंफ्यूजन मत होना। जो और थे fifty eight, seventy two, seventy three, seventy four, eighty seven, eighty four और सेवेंटी टू फर्स्ट हो गया, क कह सकते हैं जिसको ए कह सकते हैं, एक सौ आठ हो गया, एक सौ नौ हो गया। ये हाईवे क्या थे इसके अंतर्गत पे पहले बन चुके थे। और इसी के अंतर्गत की बात करें तो जो राज्य निर्माण का सॉरी जो हाईवे बनाने की जिम्मेदारी होती है वो किसके पास में होता है, और एक तो लोक निर्माण विभाग के पास होता है, दूसरा बी आर ओ के पास होता है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के पास में। और अगर इसी के अंतर्गत की बात करें तो जो राज्य के अंतर्गत पे अंदर, ठीक है, राज्य में लोक निर्माण विभाग के अंतर्गत में नियंत्रण में कितनी सड़कें हैं अभी किलोमीटर की बात करें तो इक्कीस हज़ार एक सौ छः किलोमीटर है। और इसके अंतर्गत पे इसके अतिरिक्त जो स्थानीय निकायों के अंतर्गत पे कितना है दो हज़ार तीन सौ तीस किलोमीटर तथा अन्य विभागों की कुल जो है उसके अंतर्गत पे कितना है सात हज़ार तीन सौ सोलह किलोमीटर है, ठीक है। इसी के अंतर्गत की बात करें तो राज्य के अंतर्गत पे इस प्रकार राज्य में मार्गों की कुल लंबाई कितनी है तीस हज़ार सात सौ सत्तावन किलोमीटर है इन चीज़ों के अंतर्गत पे। अगर एटसेट्रा भी जोड़ देते हैं इसके अंतर्गत पे तो अन्य विभागों के अंतर्गत की तो अन्य विभाग तो लगभग लगभग ये तो पहुंच गया इतना, तो टोटल कितना हो जाता है उत्तराखंड में कुल सड़क लंबाई ती लगभग लगभग अड़तीस हज़ार सात सौ पैंतीस पैंतीस सैंतीस के आसपास में, वैसे तो याद कर लो अड़तीस हज़ार सात सौ सैंतीस, ठीक है। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, कन्फ्यूज़न मत होना, three eight seven three seven point seven eight, ठीक है, टोटल इतना हो गया, इतना हाईवे है। लोक निर्माण विभाग स्थानीय निकाय के पास में तथा अन्य विभागों के पास में तीन होते हैं, उसके अंतर्गत में बटे होते हैं, ठीक। एन एच I भी किसके पास देना है, प्रधानमंत्री सड़क क्या है, अभी कन्फ्यूजन आप मत होना। रेलवे यातायात के अंतर्गत पे मैंने बता दिया, उत्तराखंड के अंतर्गत पे इकचालीस रेलवे स्टेशन है और उसके अंतर्गत पे छः डिस्ट्रिक्टों में बटा हुआ है। छः डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से, तीन कुमाऊँ के, तीन गढ़वाल के, चंपावत, नैनीताल और ऊधम सिंह नगर, हरिद्वार हो गया, देहरादून हो गया, पौड़ी पौड़ी गढ़वाल के अंतर्गत पे। और इसके अंतर्गत पे टोटल कितना है, तीन सौ चौवालीस किलोमीटर है, जिसके अंतर्गत पे बड़ी ट्रैक कितनी है दो सौ तिरासी और छोटी ट्रैक इकसठ किलोमीटर। छः जिलों से लगता है, ये चीज़ मैंने बता दिया। और छोटे बड़े कुल मिलाकर कितने रेलवे स्टेशन है, इकचालीस यहाँ पर रेलवे स्टेशन है, ये चीज़ भी हो गया। अब हवाई सफ़र की बात करें तो जो हवाई अड्डे प्रमुख कौन कौन से हैं, सबसे पहले यहाँ पिथौरागढ़ से शुरू करते हैं। नैनीसैंण हवाई अड्डा यहाँ पर पिथौरागढ़ पर हो गया। जोली ग्रांट हो गया देहरादून के अंतर्गत पर स्थित है और उसी के अंतर्गत चिन्यालीसैंण उत्तरकाशी के अंतर्गत पर स्थित है और गोचर चमोली के अंतर्गत पर स्थित है और पंतनगर उधम सिंह नगर यहाँ पर स्थित हो गया, ठीक है। समझ गए होंगे जो चीज़ें यहाँ पर विमानों को उतारने के लिए छोटे मोटे जो भी है ट्रांसपोर्ट इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए या जो भी आर्मी फौज जो भी यूज़ करती है वो जो ये मेन रूप से जो वायु यातायात के लिए इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में ज़्यादा रिलेट होता है, ये चीज़ मैंने यहाँ पर बता दी है, ठीक है। चलिए दोस्तों समझ गए होंगे उत्तराखंड में यातायात संबंधी, एनएच संबंधी, रेलवे संबंधी तथा हवाई यातायात संबंधी जो महत्वपूर्ण सड़कें हैं और महत्वपूर्ण ट्रैक हैं और महत्वपूर्ण जो यहाँ पर हेलीपैड बनाए गए हैं जो भी इम्पोर्टेंट है, जो या वायु यातायात के लिए अत्यंत इम्पोर्टेंट है, वो चीज़ें मैंने पूरा इस टॉपिक के अंतर्गत पर शॉर्ट रूप से आपको रिलेट करने की कोशिश करी। समझ गए होंगे, बार बार वीडियो देखिएगा, अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट के माध्यम से आप बताइएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों आज का इन्फॉर्मेशन, आज का टॉपिक हम यहीं पर समाप्त करते हैं। यदि आज का टॉपिक आपको अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और हमारे चैनल नेक्स्ट टाइम को सब्सक्राइब कीजिए तथा शेयर भी कीजिएगा। जो स्टूडेंट घर पर बैठकर प्रिपरेशन कर रहे हैं शॉर्टली रूप से उनके पास में कंटेंट उपलब्ध हो जाए, ठीक है। चलिए दोस्तों वापस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, नेक्स्ट क्लास पर।